तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ vinay jaiswal ने खोला अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ मोर्चा। प्रभारी सचिव चंदन यादव पर लगाया बड़ा आरोप। चंदन यादव ने मुझसे 7 लाख रुपए लिए, टिकट की लॉबिंग के लिए रिश्वत। पूर्व उप मुख्यमंत्री ts singh deo पर भी लगाए गंभीर आरोप। जो राजदरबारी थे उनको टिकट दी गई, फर्जी सर्वे रिपोर्ट तैयार की गई। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Congress के पूर्व विधायक vinay jaiswal का बड़ा बयान। vinay jaiswal ने खोला अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ मोर्चा, प्रभारी सचिव चंदन यादव पर लगाया बड़ा आरोप। तो बड़ी खबर बता रहे हैं, चंदन यादव ने मुझसे 7 लाख रुपए लिए।
Congress के पूर्व विधायक vinay jaiswal, कल जिस तरीके से पूर्व विधायक बृहस्पति सिंह का बयान आया था हार के बाद, उन्होंने जो बातें कही उसके बाद vinay jaiswal जी का भी कुछ इसी तरीके का आरोप है। सर, हार मिली है, क्या कारण मानते हैं हार का?
देखिए, तीन महीना पहले मीडिया रिपोर्ट की बात करें, भारतीय जनता पार्टी ने, के नेताओं की बात करें या आम जनता की बात करें, किसी ने नहीं सोचा था कि इतनी लोकप्रिय सरकार जो Congress की है आ, वो इस तरह से पिछड़ जाएगी या इस तरह से chhattisgarh में Congress पार्टी की करारी हार होगी। आज जब ये करारी हार हुई है तो हम लोग बहुत दुखी हैं, हम लोग बहुत क्षुब्ध हैं कि तीन महीना पहले जब इनका जो आरएसएस का जो कैडर था एक एक बूथों में घुस के वो अपना प्रचार चालू कर दिया था, उस समय जो भी उस समय दायित्व निभा रहे थे, जिनको भी दायित्व का निर्वहन करने के लिए दिया गया था, प्रभारी सचिव से लेके जो भी उसमें लोग थे, ऐसा बवंडर बना कि पूरा का पूरा जो क्षेत्र था विधानसभा खाली हो गया और केवल नेताओं का और प्रभारी सचिवों का और इसका चक्कर काटने का काम रह गया, और जिसका गंभीर परिणाम आज हम लोग को भुगतना पड़ा है। साथ ही साथ मैं सभी चैनलों के माध्यम से एक बात बोल रहा हूं कि जब मेरे साथ एक घटना हुई कि बेबीलोन इंटरनेशनल में और सर्किट हाउस में जो प्रभारी सचिव थे चंदन यादव, चार लाख और तीन लाख रुपए मुझसे लिए। अब उस समय जो बात थी कि पार्टी के खर्च हैं और ये है वो है, तो इस बात की जांच होनी चाहिए कि क्या वो पैसे पार्टी के काम में लगे, क्या पार्टी के पक्ष में उन पैसों को खर्च किया गया, और नहीं तो इस तरह के जो लोग chhattisgarh में आके लोकप्रिय सरकार को आज इतनी बुरी स्थिति में लाने के लाने के लिए जो जिम्मेदार हैं, इनकी जिम्मेदारी तय करते हुए इसमें जांच होनी चाहिए और इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
क्या जो उन्होंने जो पैसे लिए तो क्या वो संगठन के काम के लिए मांगे या टिकट के लिए मांगे थे?
देखिए, मैंने आपको बोला ना कि संगठन के काम को तो ये तो संगठन बताएंगे। मैं अपनी बात को रखूंगा, मैं पत्र लिखूंगा, उसकी जांच करें कि क्या संगठन में वो पैसा गया है, कि वो निजी हित में वो पैसा कहाँ गया, क्या हुआ, किस तरीके से टिकट का भय दिखाया गया, किस तरह से उस, उस समय जो टिकट के लिए जो आपाधापी थी उसका फायदा उठाया गया, ये सब की जांच होनी चाहिए। और जो सर्वे की बात ही देखिए, वो केवल एक गलत तरह से जो उसका इंटरप्रिटेशन किया गया है। आज मैं अपने टिकट की बात करूं तो मैं बार बार एक ही बात बोलता हूं कि अगर मेरा सर्वे खराब था, मैं अगर हार रहा था तो मेरी टिकट कटी, उसका मुझे कोई गम नहीं है। मैं Congress पार्टी के लिए खड़ा हूं, वहां पर कोई जीतने वाला अगर कोई प्रत्याशी होता उसको आप टिकट देते। लेकिन मैं ये भी मानता हूं कि मान लीजिए मेरे जगह में किसी को टिकट दिया गया, वो पार्टी के हिसाब से जीतने वाला है, लेकिन उस बात को हम कैसे मान लें? जो आदमी गिलास छाप से निर्दलीय खड़ा हुआ और जो आदमी केवल और केवल एक फैमिली का, एक पॉलिटिकल फैमिली का, और पिछले 40-50 साल से वो उनका सिपा सलार रहा हो, उसको आपने टिकट दिया। वहां कोई, कोई 70 साल के ऊपर आदमी को आपने टिकट दे दिया। टिकट देने के साथ ही वहां पूरा ये पूरा माहौल हो गया और आज कर, सबसे करारी हार वहां पर Congress पार्टी की हुई है। तो जो जिसने भी टिकट दिया, टीएस सिंह ts singh deo जी के खास सिपा सलार हैं, उनके आ, आ, बड़े आ, समर्थक हैं।
किसने टिकट दिया, किस पे आरोप लगा रहे हैं हम?
अगर उनको टिकट ts singh deo जी की अनुशंसा से मिली है तो ये बात उनसे पूछनी चाहिए कि अगर आपने एक सिटिंग एमएलए की टिकट काटा तो उसके जगह में विनेबिलिटी कोई अच्छा यंग चैप जो अच्छा काम किया हो, आ, जिसकी कोई आ, जिसका कोई अनुभव रहा हो, उसको ना टिकट देके। और एक बात आपको बता दे रहा हूं, उस समय ये बात भी आई थी कि वो जो फैमिली है उसमें से उन्हीं के द्वारा जो मुझे बताया गया था कि ts singh deo जी ने उनको बोला था दो महीना पहले कि भाई बहन में से उनकी एक सिस्टर भी हैं जो वहां पर नगर पालिका के अध्यक्ष हैं, ये आपस में तय कर लें कि दोनों में, क्योंकि दोनों टिकट मांग रहे थे और दोनों में काफी लड़ाई थी, दोनों भाई बहन में काफी लड़ाई थी। तो ts singh deo जी का ये बयान था कि ये दोनों भाई बहन तय कर लें कि दोनों में से किसको टिकट देना है, तो इनकी टिकट आज फाइनल हो जाएगी। तो क्या Congress की टिकट इस तरह से फाइनल हुई है? फिर सर्वे का क्यों बहाना? फिर सर्वे की बात क्यों की गई विधायकों से कि आपकी, आपका सर्वे खराब है? जब आपको अपने भाई बहन में से ही किसी एक जन को टिकट दे देना था तो इतना ज्यादा मीटिंग क्यों, इतनी सारी, इतनी सारी कवायदें क्यों, क्यों आपने पार्टी के लोगों को इतना डिस्टर्ब किया, क्यों तीन महीना पहले आपने पूरा मचा दिया? आखिर में इसका जवाब कौन देगा? इसकी जांच होनी चाहिए और इसकी जांच होनी चाहिए और संबंधितों के ऊपर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
ये टीएस सिंहदेव और चंदन यादव दोनों पर आपने बड़ा गंभीर आरोप लगाया। हाई
माननीय राहुल गांधी जी को, मल्लिकार्जुन खड़गे जी को मैंने समय भी मांगा है, मैंने मेल भी किया है कि मुझे समय दीजिए तो मैं इन सब बातों को रखूंगा कि किस तरह से ये पार्टी में जो है उथल पुथल मचाने वाले जो लोग थे, पार्टी में अजीत जोगी बनने वाले जो लोग थे, अगर ये पार्टी में अगर ये लीडिंग पोजीशन में रहेंगे तो फिर Congress पार्टी की सरकार आने वाले समय में बहुत सालों तक हम लोग फिर आ, उसको देख नहीं पाएंगे।
बिल्कुल, हमारे साथ Congress के पूर्व विधायक vinay jaiswal, जिन्होंने बड़ा गंभीर आरोप ts singh deo और चंदन यादव पर लगाया है। अब देखने वाली बात होगी हाईकमान इस आरोपों की किस तरह से जांच करता है और इस मामले में क्या कार्रवाई होती है। कैमरामैन अरुण के साथ स्वप्निल गौरखेड़े, INH news, Raipur.
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पूर्व विधायक vinay jaiswal का बड़ा आरोप है। यहाँ पर Congress के पूर्व विधायक हैं vinay jaiswal, आपको बता दें यहाँ पर बड़ा आरोप अपनी पार्टी के लोगों पर उन्होंने लगाया है। उन्होंने 7 लाख रुपए लेने का भी आरोप यहाँ पर लगाया है और उनकी टिकट काट दी गई थी, उस पर भी उन्होंने कड़ा प्रहार किया है।